Hi guys welcome back to my channel. इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि जब हम Smoothening करवाते हैं या रिबॉन्डिंग करवाते हैं, उसके बाद हमारे बाल इतने ज़्यादा पतले क्यों हो जाते हैं, हमारा हेयर फॉल होना क्यों स्टार्ट हो जाता है, हम कौन सी गलतियां करते हैं जिससे हमारा काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, जब हम कौन से प्रोडक्ट्स हमें यूज़ करने चाहिए, हमारे बाल इतने ज़्यादा क्यों रफ और ड्राई हो जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि Smoothening के बाद आप अपने बालों की केयर कैसे करें। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है अगर आपने Smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आप देख सकते हो मुझे Smoothening करवाए हुए थ्री मंथ्स या फोर मंथ्स हो चुकी हैं। तो मैं अपने बालों की केयर कैसे करती हूँ वो भी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। जब आपने Smoothening करवाई है उसके बाद आप कौन सी मिस्टेक्स करते हैं जिससे आपका काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है अगर आपने Smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है। तो फ्रेंड्स वीडियो को अच्छे से देखिए अगर आपने Smoothening करवाई है तो। फर्स्ट mistake फ्रेंड्स आप करते हैं कि जब आप अपने बालों में से टैंगल्स को रिमूव करती तो काफ़ी ज़्यादा आप अपने बालों को रब करती हैं, इससे आप देख सकते हो हमारा काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि ज़्यादा आपको अपने बालों को रब नहीं करना है, ज़्यादा पकड़ना नहीं है। आप अपनी कॉम भी बिल्कुल अलग रखें, क्योंकि जब अगर आपने Smoothening करवाई तो Smoothening वाली कॉम भी बिल्कुल आपको अलग रखनी रखनी चाहिए। तो अगर आप ज़्यादा अपने बालों को रब करेंगे तो इस तरीके से आपका काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो सकता है। तो आप इस बात का भी ध्यान रखें। आप देख सकते हो पहले आपको अपने बालों को रोल करना है, नीचे की तरफ से टैंगल्स को रिमूव करना स्टार्ट करना है। अगर आप बिल्कुल हल्के हाथों से टैंगल्स को रिमूव करेंगे, पहले सीरम अप्लाई कर लेंगे तो आपका बिल्कुल भी बाल नहीं टूटेंगे, हेयर फॉल आपका बिल्कुल नहीं होगा। तो सबसे बड़े mistake पहले आप ये कर लेते हैं कि आप काफ़ी ज़्यादा टाइटली अपने बालों को बांधते हैं, काफ़ी ज़्यादा ज़ोर से अपने बालों को खींचते हैं टैंगल्स रिमूव करते वक्त। तो आप इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें। तो और सेकंड mistake फ्रेंड्स आप करते हैं कि हम अपने बालों को काफ़ी ज़्यादा टाइटली बांध लेते हैं, इससे भी हमारे जो आगे से बाल है काफ़ी ज़्यादा कम होना स्टार्ट हो हो जाते हैं। आगे से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा टूट जाते हैं, झड़ जाते हैं। जब हम पोनीटेल करते हैं, पोनीटेल करते वक्त हमारे बाल आगे से काफ़ी ज़्यादा खींचे जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा टाइटली हमारे बालों बाल बन जाते हैं। इसके कारण भी हमारा काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है, हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा पतले हो जाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है पोनीटेल करते वक्त आपको स्क्रंचीज़ यूज़ करने हैं। काफ़ी ज़्यादा वीडियोस में मैंने आपके साथ शेयर किया है कि मैं स्क्रंचीज़ ही यूज़ करती हूँ, आप देख सकते हो। बट मैं आपको दिखा रही हूँ कि पतले रबड़ बैंड आपको ऐसे यूज़ नहीं करने हैं। अगर हम ये पतले वाले रबड़ बैंड यूज़ करेंगे, जब इसे हम अपने बालों में से निकालेंगे हमारे काफ़ी ज़्यादा बाल इसे टूटेंगे, हमारे आगे से भी बाल इसे काफ़ी ज़्यादा टूटेंगे, तो काफ़ी ज़्यादा हमारा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि ऐसे रबड़ बैंड आपको यूज़ नहीं करनी है, ज़्यादा टाइटली अपने बालों को नहीं बांधना है। इससे भी Smoothening और केराटिन के बाद आपके बाल पतले हो सकते हैं अगर आप ज़्यादा हाई पोनीटेल करेंगे, अपने बालों को ज़्यादा टाइटली बांधेंगे। तो यही कुछ मिस्टेक्स होती हैं, अगर हम इन, इन्हें करते हैं तो Smoothening के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा पतले हो जाते हैं। उसके अलावा आप देख सकते हो, अगर हम Smoothening के बाद बंद कर लेते हैं, इससे भी हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा टूट सकती हैं, काफ़ी ज़्यादा हमारे बाल इसे झड़ सकती हैं। तो आपको ध्यान रखना है, बंद आपको नहीं करना है, कोई काम आपको करना है, पीछे आप क्लचर लगा सकते हैं बालों पे, जहाँ लो सी पोनीटेल कर सकते हैं स्क्रंचेस डाल के, बट आपको ऐसा बंद नहीं करना है, इससे भी आपके बाल काफ़ी ज़्यादा पतले हो सकते हैं। तो सबसे बड़ी mistake आप ये भी कर लेती हैं कि हम अपने बालों पे बंद करती हैं। अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम के कारण भी हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा पतले हो जाते हैं Smoothening के बाद। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, उसके रिलेटेड भी मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की है कि Smoothening वाले बालों में से डैंड्रफ डैंड्रफ को परमानेंट परमानेंटली रिमूव कैसे करें। तो आप मेरे चैनल पे वो वीडियो देख सकती हैं। अगर फ्रेंड्स Smoothening के बाद हमारे जो नीचे के बाल होते हैं वो काफ़ी रफ़ हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, तो आपको ऑयलिंग ज़रूर करनी है। नीचे जो हमारे एंड्स होते हैं, बालों की लेंथ होती है, उस पर भी आपको ऑयलिंग करनी है। हेयर मास्क आपको वीक में एक बार ज़रूर कोई भी अप्लाई करना, कोई हेयर पैक आप लगा सकती हैं। तो जो ये मास्क लगा रही है, लॉरियल का मास्क है, इसकी वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर की है। अगर आपको काफ़ी ज़्यादा डैंड्रफ की प्रॉब्लम लेती रहती है, अगर आपने Smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है, तो आप कर्ड में कुछ लेमन की ड्रॉप्स मिक्स करके अपनी स्कैल्प पे लगा सकते हैं, इससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपके आगे से बाल काफ़ी ज़रा कम है, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ते हैं, अगर आपने Smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है, तो आप विटामिन ई का जो कैप्सूल होता है उसकी थोड़ी सी ड्रॉप्स आपको अपने आगे के बाल बालों पे लगाने हैं, आप देख सकते हो। इससे अगर आपके आगे के बाल काफ़ी ज़रा कम हो गए, इससे काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। Smoothening करवाने के बाद हमारे पतले बाल इस कारण भी हो जाते हैं क्योंकि हम सीरम नहीं लगाते। हेयर सीरम को आप ज़रूर ऐड कीजिए अपने हेयर केयर रूटीन में। तो सीरम को आपको अपने बालों की लेंथ पे ज़रूर लगाना है अगर आपने Smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है। इसके बाद अगर आप अपने बालों में से टैंगल्स को रिमूव करेंगे, बिल्कुल भी आपके बाल नहीं टूटेंगे। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। अगर आप सीरम नहीं अप्लाई करते, इसके कारण भी हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा पतले हो जाते हैं Smoothening करवाने के बाद। तो आप अपने हेयर के रूटीन में सीरम का ज़रूर ऐड करें, उसके बाद बालों में से टैंगल्स को रिमूव करेंगे, बिल्कुल भी बाल आपके टूटेंगे नहीं, बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्थी, सॉफ्ट और शाइनी रहेंगे। तो आप इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें। यही कुछ बातें होती हैं, कुछ मिस्टेक्स होती हैं जो हम कर लेते हैं अपनी हेयर के रूटीन में। इसके कारण Smoothening के बाद हमारे बाल इतने ज़्यादा रफ हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, हमारा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। तो आप इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें। वीक में कोई भी एक बार हेयर मास्क या हेयर पैक आपको ज़रूर लगाना है। हेयर पैक लगाने से बाल इतने ज़्यादा सॉफ्ट और शाइनी हो जाते हैं, हेयर फॉल भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। तो वीक में एक बार हेयर पैक आप ज़रूर लगाएं। इससे का इसके अगर आप हेयर पैक लगाएंगे आपके बाल बिल्कुल भी पतले नहीं होंगे। ऑयलिंग करेंगे, अच्छे प्रोडक्ट्स अगर आप अपने बालों पे यूज़ करेंगे, अच्छा कंडीशनर यूज़ करेंगे, अच्छा शैम्पू यूज़ करेंगे, उसके कारण भी आपके बाल बिल्कुल भी पतले नहीं होंगे अगर आपने Smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है। तो आप कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं, मैट्रिक्स का शैम्पू यूज़ कर सकते हैं या बायोलाज का आप शैम्पू यूज़ कर सकते हैं। इसकी वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर की है, तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। जब हम Smoothening करवाते हैं तब तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, स्ट्रेट लगते हैं, बट उसके बाद हमारा काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाता है। कुछ हम गलतियां करते हैं हम अपने बालों के साथ, उसके कारण हमारा काफ़ी ज़्यादा हेयर फॉल हो सकता है। तो आपको अपने बालों की काफ़ी ज़्यादा अच्छे से केयर करनी चाहिए जब आपने Smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है। अगर अच्छे प्रोडक्ट्स अपने बालों पे आप यूज़ करेंगे, अच्छे से केयर अपने बालों पे अच्छी सी केयर अपने बालों पर करेंगे, उतने अच्छे आपके बाल रहेंगे, बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्थी, लॉन्ग एंड स्ट्रॉन्ग रहेंगे। तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं कि मैंने Smoothening के बाद कैसे अपने बालों की केयर की है, कौन से प्रोडक्ट्स अपने बालों पे यूज़ किए हैं। अगर आपको आपकी कोई रिक्वेस्ट है कि Smoothening के रिलेटेड आप कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप अच्छे से अपने बालों पे केयर करेंगे, बिल्कुल भी जो शाइनिंग होती है बालों की नहीं जाएगी। जब हम Smoothening करवाते हैं उसके बाद हमारे बालों में से शाइनिंग चली जाती है, बट अगर आप इस तरीके से अपने बालों की केयर करेंगे, बिल्कुल भी जो आपके बालों की शाइनिंग होगी वो नहीं जाएगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.